नमस्कार, आप देख रहे हैं ATN LIVE और मैं हूं चंदन। सीवान के पूर्व सांसद मोहम्मद शहाबुद्दीन की पत्नी 28 नवंबर को दरभंगा जा रही हैं। आपको बता दें कि दरभंगा में ऑल इंडिया मुस्लिम बेदारी कारवां के स्थापना दिवस पर उनका वहां पर एक प्रोग्राम लिया गया है और यह तीन महीना पहले इस संस्था के राष्ट्रीय अध्यक्ष जनाब नजर आलम एवं वहां के बहुत सारे लोग हिना शहाब के पास पहुंचे हुए थे और हिना शहाब को निमंत्रण दिया। दरअसल हिना शहाब ने एक पत्र जारी किया है और उसी में यह सब लिख करके और जानकारी दी है। हिना शहाब ने आगे लिखा है कि उनके असीम स्नेह और प्रेम को देखकर मैंने उनका निमंत्रण स्वीकार किया और जाने का फैसला लिया। इस कार्यक्रम में शामिल होना मेरे लिए सौभाग्य की बात है, क्योंकि मेरे पति मरहूम डॉक्टर मोहम्मद शहाबुद्दीन साहब की इस संस्था के प्रति बहुत रुचि थी और वे भी इस कार्यक्रम में अपने लोगों के लिए शामिल होते थे साथ में, और आप सभी बिहारवासियों का बहुत स्नेह मिलता था। स्थापना दिवस के अवसर पर वहां कौमी एकता कॉन्फ्रेंस एवं मुशायरे का भी आयोजन किया गया है। यह एक पारिवारिक कार्यक्रम की तरह है, यह राजनीतिक यात्रा या राजनीतिक कार्यक्रम बिल्कुल नहीं है, इसलिए इसे राजनीतिक रूप न देने की मैं अपील करती हूँ। मैं यह स्पष्ट कर देना चाहती हूँ कि सोशल मीडिया में मेरा या मेरे परिवार के किसी भी सदस्य की ऑफिशियल फेसबुक आईडी या ट्विटर अकाउंट नहीं है। अगर कोई सोशल मीडिया पर हमसे संबंधित किसी भी राजनीतिक पार्टी के खिलाफ पोस्ट और शेयर करता है तो वो मेरा, मेरे परिवार का या साहब का शुभचिंतक नहीं है, इसलिए सोशल मीडिया के किसी भी भ्रामक पोस्ट पर ध्यान न दें। मैं एक व्यक्तिगत कार्यक्रम में अपने लोगों के साथ अपने लोगों के बीच जा रही हूँ, यह कोई राजनीतिक कार्यक्रम नहीं है। साथ ही मैं अपने साथ चलने वाले सभी अपने लोगों से सबका मान सम्मान रखते हुए धैर्य एवं शांतिपूर्ण तरीके से चलने के साथ साथ किसी भी तरह के नारेबाजी से बचने की अपील करती हूँ। आप सभी का धैर्य एवं संयम ही हमारी ताकत है। मैं इस बात को मेरे पति मरहूम डॉक्टर मोहम्मद शहाबुद्दीन साहब के निजी सचिव अरुण कुमार मुन्ना के द्वारा प्रकाशित कर रही हूँ। धन्यवाद। तो ये पत्र जो है हिना शहाब ने जारी किया है, तमाम जगहों पर वायरल हो रहा है और हिना शहाब ने सब कुछ क्लियर कर दिया है कि मेरे या मेरे बेटे ओसामा के नाम से किसी भी तरह की सोशल मीडिया पे आ, पेज नहीं है। सोशल जो मीडिया है या सोशल साइट्स है, किसी तरह का कोई पेज नहीं है। अगर किसी तरह का कोई राजनीतिक या किसी के बारे में कुछ लिखता है तो उससे हम लोगों का कोई लेना देना नहीं है। और उन्होंने यह भी कहा है कि दरभंगा मैं जा रही हूँ, वहाँ पे ऑल इंडिया मुस्लिम बेदारी कारवां के स्थापना दिवस मनाया जाएगा। वहाँ पर कौमी एकता के प्रतीक वहाँ पर कॉन्फ्रेंस का भी आयोजन किया गया, जो कि मुशायरे का आयोजन होगा। और वहाँ पे पूर्व सांसद मोहम्मद शहाबुद्दीन यानी कि हिना साहब के पति भी जाया करते थे, जो उसके अध्यक्ष है नजर आलम, काफ़ी वहाँ के संस्था से उनका लगाव था मोहम्मद शहाबुद्दीन साहब से, इसीलिए एक परिवार का कार्यक्रम है और इसी को लेकर के हिना साहब जा रही हैं। जो जानकारी मिल रही है कि हिना साहब जैसे दरभंगा जाएंगी तो जगह जगह लोगों के द्वारा इनका गर्मजोशी के साथ स्वागत किया जाएगा। लेकिन दूसरी तरफ यह भी चर्चा हो रही है कि क्या हिना साहब कहीं ऐसा तो नहीं है कि चुनाव में वक्त बहुत कम है और चुनाव की तैयारी में लगी हुई है, लेकिन अभी तक हिना साहब के द्वारा चुनाव को लेकर कोई बयान नहीं आया है। पिछले कुछ दिनों पहले उन्होंने कहा था कि अगर सीवान के लोग चाहेंगे तो मैं चुनाव लड़ूंगी, और आज जो उन्होंने एक पत्र जारी किया है जो 28 तारीख को, इसी 28 नवंबर को दरभंगा जाएंगी, वहाँ पे ऑल इंडिया बेदारी जो कारवां है उस संस्था के द्वारा वहाँ पर एक कार्यक्रम आयोजित की गई है, जिसमें हिना साहब के साथ तमाम लोगों की भीड़ वहाँ पर पहुँचेगी। तो बिल्कुल एक बार फिर से बता दें, और उसी को लेकर के हिना साहब ने पहले ही एक पत्र जारी कर दिया है ताकि जो लोग अगर सोशल मीडिया पर किसी भी राजनीतिक दल के बारे में या विरोध में लिखेंगे, उसमें हिना साहब का किसी प्रकार का या ओसामा साहब का किसी प्रकार का, उनके परिवार का किसी भी प्रकार का कोई लेना देना नहीं होगा। तो यह स्पष्ट कर दिया हिना साहब ने कि आ, वो जो मोहम्मद शहाबुद्दीन साहब थे उनके आ, जो निजी सचिव हैं अरुण कुमार मुन्ना के हवाले से एक पत्र जारी करवाते हुए और हिना साहब ने साफ शब्दों में कह दिया है कि कृपया धैर्य बना करके हमारे कार्यकर्ता चलेंगे और किसी तरह का विवादित बयान भी नहीं देंगे और तमाम चीज़ों का ख्याल रखेंगे। वहाँ पे प्रोग्राम है, साहब से काफ़ी लगाव था और इसलिए हम वहाँ पे जा रहे हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि इस दौरा को पॉलिटिकल दौरा भी मान रहे हैं और कह रहे हैं कि यह कहीं ना कहीं हिना साहब का दरभंगा के तरफ एक दौरा हो रहा है और हिना साहब जाएंगी, अपनी बातों को रखेंगी और उसके बाद फिर जो चुनाव होगा 2024 का वह क्या रंग दिखाएगा, क्या गुल खिलाएगा, यह तो खैर आने वाला वक्त ही बताएगा। ATN LIVE के लिए चंदन कुमार, सीवान।